Welcome to SSC made easy. SSC CGL 2023 aspirants के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि SSC CGL 2023 में अच्छी वैकेंसी आएगी, लेकिन कुछ लोग निराश हो गए जब गवर्नमेंट, जब SSC का नोटिस आया और SSC ने मात्र पोस्ट की 6500 प्लस वैकेंसीज। लेकिन मैंने आपको तब भी कहा था कि वैकेंसीज बढ़ेंगी और ज़रूर बढ़ेंगी, कुछ भी उसके कोई भी कारण हो, चाहे पॉलिटिकल कारण हो या कोई भी कारण हो। तो उसके मैं आपको कुछ रीज़न बताऊंगा। तो बम्पर वैकेंसीज आ रही है अलग-अलग डिपार्टमेंट में, जहां पर वैकेंसी अलॉट नहीं की गई थी तो वो डिपार्टमेंट के कुछ नोटिस आ रहे हैं जहां पर वैकेंसीज आपको, अ, इंक्रीज हुई बताई जा रही है। और जितने भी डिपार्टमेंट की अभी टोटल वैकेंसीज इन, अ, नोटिस नहीं आए हैं वहां पर भी एलोकेशन चल रहा है, वहां पर भी वैकेंसीज इंक्रीज होकर नोटिस आ जाएगा। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको डिटेल में बताऊंगा, लेकिन आपको बता दूं कि Oliveboard के द्वारा हर सैटरडे और संडे लाइव मॉक टेस्ट का फ्री में आयोजन किया जाता है, जिसमें आप पार्टिसिपेट करते ही हैं। लेकिन इसके अलावा बाकी के दिनों में भी माइक्रो टेस्ट का आयोजन किया जाता है और हर घंटे नए माइक्रो टेस्ट आते हैं हर सब्जेक्ट के। और 10 लाख से भी ज़्यादा लोगों ने अटेम्प्ट किया था 2022 में, जहां पर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में फुल एनालिसिस मिलेगा टेस्ट का बेस्ट सॉल्यूशन के साथ। तो आज ही रजिस्टर कीजिए, लिंक दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में। अब हम बात करें, सबसे पहले मैं बताता हूं आपको डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर का एक नोटिस है जहां पर यह कहा गया है the proposal of static and programme implementation for creation of 2497 regular post for conducting 3 new service, इसकी डिटेल दी गई है। Under the national sample survey office NSSO has been examined in this department and agreed to the creation of the following 318 post. तो यहाँ पर जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर का यहाँ पर ये, इन्होंने ये कहा कि कुछ नई वैकेंसीज ऐड की जा रही है जिसकी डिटेल यहाँ पर दी दी गई है, लेकिन ये सारी की सारी वैकेंसीज जो हैं वो CGL 2023 के थ्रू ऐड नहीं की जाएंगी, बल्कि यहाँ पर जो जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर हैं यहाँ पर 650 इसकी वैकेंसीज को ऐड किया जाएगा। ये assistant director, deputy director, director, joint director की वैकेंसी जो CGL के थ्रू रिक्रूट नहीं होगी, लेकिन इतनी वैकेंसीज को यहाँ पर इन्होंने ऐड करने के लिए कहा है, जिसमें से 200 वैकेंसीज के लिए अप्रूवल मिल गई है। मतलब ये जो 200 वैकेंसीज है इस डिपार्टमेंट की, ये CGL 2023 के द्वारा ऐड की जाएगी। इसके अलावा जो वैकेंसी है S O N C S S है वो CGL 2022 में 440 थी, जो कि CGL 2023 में बढ़ के 692 वैकेंसीज हो चुकी है। इसके अलावा जो पुराना सर्कुलर है इसके बारे में आपको मैंने बताया था कि CGL 2022 की तर्ज पर ही CGL 2023 में भी वैकेंसीज को ऐड की जाए। तो मैं आपको कुछ चीज़ें ये भी बताना चाहता हूँ कि CGL, आपको पता है CGL 2022 में छत्तीस हज़ार सैंतीस हज़ार, छत्तीस हज़ार के आसपास वैकेंसीज थी, जिसमें से जो मैंने आपको पहले सर्वे बताया था कि 48% सीटें में ऑलरेडी लोग सेलेक्टेड थे। तो स्वाभाविक सी बात है, जैसा कि सालों से चला आ रहा है SSC में कि 100% सीटें जो है भरी नहीं जाती कभी भी, 50% से ज़्यादा सीटें जो होती हैं वैकेंट रह जाती हैं। बहुत सारे लोग ज्वाइनिंग नहीं करते, ज्वाइनिंग करने के बाद किसी का कहीं और सिलेक्शन हो गया, होम पोस्टिंग, बहुत सारे कारण होते हैं उसका, तो वो तो छोड़ देते हैं। तो जो भी सीटें जो कि भारी मात्रा में सीटें वेकेंट रहने वाली हैं CGL 2022 के थ्रू, तो वो सारी की सारी जो वेकेंट अनफिल्ड पोस्ट होंगी वो CGL 2023 के द्वारा भरी जाएंगी। तो CGL 2023 में जो अभी प्रोसेस में टाइम है, एग्जामिनेशन में टाइम है, 40 दिन का टाइम है, और ज्वाइनिंग की प्रोसेस लगभग CGL 2022 की स्टार्ट हो गई है, तो यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा हज़ारों वैकेंसीज बढ़ेंगी जो CGL 2023 में ऐड की जाएंगी। इसके अलावा PASA की वैकेंसीज को अभी रिपोर्ट नहीं किया गया है और उसकी वैकेंसीज को भी रिपोर्ट किया जाएगा, तो वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लेटेड हो जाएगी। लगभग लगभग ऐसा माना जा रहा है कि 20-22 हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज आराम से CGL 2023 में आने वाली है। ये इस बात की पूरी गारंटी है। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद।